तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वन एंड ओनली CDSL के बारे में और आज के दिन आ चुके हैं CDSL के क्वार्टर वन के नंबर्स। तो इस वीडियो में हम डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं q1 के परफॉर्मेंस का और साथ ही में एक इंटरेस्टिंग फैक्ट भी आपको मैं यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ CDSL के नंबर्स के रिगार्डिंग, जिसको सुन के आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो वीडियो को बिना स्किप करे देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में कुछ बिजनेस इंसाइट्स भी मैं आपको यहाँ पर देने वाला हूँ, कुछ ज़रूरी अपडेट्स भी मैं आपको देने वाला हूँ, आगे की रणनीति, टेक्निकल चार्ट पे लेवल्स भी हम डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए बात करते हैं नंबर्स की। तो आप देखिए total income year on year thirty percent से ग्रो हुई है, बहुत ही बढ़िया। क्वार्टर ऑन क्वार्टर 45% से बहुत ही शानदार। नेट प्रॉफिट में 22% की ग्रोथ है year on year and 52% quarter on quarter. तो प्रॉफिटेबिलिटी भी गजब की ग्रो होती हुई नजर आ रही है। तो यहाँ पर भैया नंबर तो काफ़ी अच्छे पेश किए हैं, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ पे गौर कीजिएगा दोस्तों, ये जो है स्टैंड अलोन नंबर्स हैं। जी हाँ दोस्तों, ओनली स्टैंड अलोन नंबर्स हैं, यहाँ पर कंसोलिडेटेड नंबर्स नहीं दिए हैं। और ये जो है प्रेस रिलीज अब की बार थोड़ी सी डिफरेंट है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा पिछली बार की प्रेस रिलीज, यानी कि जो पिछले बार के क्यू फोर के नंबर आए थे वो किस तरीके से इन्होंने पेश किए थे। तो ये है दोस्तों प्रेस रिलीज, देखिए पिछले बार की, और यहाँ पर आप देखिएगा तो कंसोलिडेटेड नंबर्स भी यहाँ पर दिए हैं CDSL ने। समझ रहे हो आप लोग, समझ रहे हो? मतलब बहुत तेज हो रहे हैं ये CDSL वाले। पिछली बार अच्छी ग्रोथ थी यहाँ पर कंसोलिडेटेड बेसिस पे भी, तो यहाँ पर इन्होंने नंबर दे दिए कंसोलिडेटेड और स्टैंड अलोन दोनों। लेकिन अब की बार यहाँ पर क्यों नहीं है कंसोलिडेटेड नंबर्स, आप खुद ही अब समझ जाइए। तो जी हाँ दोस्तों, कंसोलिडेटेड नंबर्स इनके यहाँ पर नेगेटिव हैं। कंसोलिडेटेड, कंसोलिडेटेड मतलब जो इनकी सब्सिडरीज हैं, जैसे कि जो इनका वेंचर्स, जो CDSL वेंचर्स लिमिटेड है, जहाँ पर ये केवाईसी वाला इनका सेगमेंट है, इनका जो इंश्योरेंस रिपोजिटरी वाला और कमोडिटी रिपोजिटरी वाला, तो उन्होंने अच्छा नहीं किया है, वहाँ पर नेगेटिव नंबर्स है, इसलिए इन्होंने यहाँ पर दे दिए ही नहीं है नंबर, इन्होंने यहाँ पर वो कॉलम ही हटा दिया है। तो, तो मतलब मैं देख रहा था कि मतलब बहुत तेज हो रहे हैं CDSL वाले, ठीक है। तो यहाँ पर ये एक फैक्ट है, इसका मतलब ये नहीं है नंबर खराब है, स्टैंड अलोन ज़्यादा मैटर करता है क्योंकि कोर ऑपरेशन इनका डिपॉजिटरी वाला ही है, तो उसमें अच्छा परफॉर्म किया है जो कि एक पॉजिटिव है। लेकिन एक फैक्ट आपके सामने यहाँ पर रखना चाहता था मैं कि आप भी देखें कि यहाँ पर हो क्या रहा है, कर क्या रही हैं लोग, ठीक है। अब चलिए मैं आपको कंसोलिडेटेड नंबर्स दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे मैं आपको CDSL के नंबर दिखाऊंगा। तो sales definitely year on year growth है, लेकिन सिक्वेंशियल बेसिस पे आप देखें रेवेन्यू बिल्कुल फ्लैट है, मतलब रेवेन्यू यहाँ पर जो है बढ़ ही नहीं रहे हैं, क्योंकि आपको पता है कि मार्केट लिंक्ड बिजनेस है और रेवेन्यू यहाँ पर अब नहीं आ रहा है, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पर अब नेगेटिव में जा रही हैं, आईपीओज नहीं आ रहे हैं, जो है डीमैट अकाउंट्स यहाँ पर अब डॉर्मेंट होते जा रहे हैं, ज़्यादा ओपन हो नहीं रहे हैं जितना पहले हो रहे थे, अब उतना नहीं हो रहे, इसलिए यहाँ पर रेवेन्यू बिल्कुल फ्लैट होते हुए नजर आ रहे हैं सिक्वेंशियल बेसिस पे। नेट प्रॉफिट आप देखिए जून में 64 करोड़ का था, अब की बार 58 करोड़ का, तो ईयर ऑन ईयर तो गिरे ही हैं, साथ ही साथ प्रॉफिट यहाँ पर कंसोलिडेटेड बेसिस पे भी यहाँ पर गिरे हैं, सिक्वेंशियल बेसिस पे भी। तो कंसोलिडेटेड नंबर्स यहाँ पर अच्छे नहीं हैं और वो इन्होंने यहाँ पर अब की बार दिखाया नहीं है। चलिए ये तो बात हो गई इनके नंबर्स की, इन्होंने क्या किया है, तो आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए हेल्पफुल होगी। अब चलिए दूसरी अपडेट पे आते हैं यहाँ पर।
तो ये है दोस्तों CDSL का शेयर होल्डिंग पैटर्न, वो आपको मैं दिखाना चाहूँगा। तो देखिए यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न में आप देखिए जून का यहाँ पर अपडेट हो चुका है। तो एफ I I's, जी हाँ दोस्तों, एफ I I's आप देखिए 9.8% से यहाँ पर एफ I S की स्टेक कम होकर 8.6% रह चुके हैं। डी I S यहाँ पर जहाँ पर उनतीस परसेंट, तैंतीस परसेंट तक थे, वो अब सिर्फ 26% रह चुके हैं। तो डी I S के स्टेक भी यहाँ पर कम हुए हैं और पब्लिक के स्टेक यहाँ पर बढ़े हैं। तो अगर एफ I S, हालांकि एफ I S जो एफ पी I हैं वो भी कम हुए हैं। अगर मैं आपको दिखाऊं तो देखिए एफ पी I जो number of F P I investors हैं वो भी कम हुए हैं जून क्वार्टर में, 174 से गिर के 161 हो चुके हैं। और यहाँ पर Mutual फंड्स की जो, जो होल्डिंग है वो भी डिक्रीज हुई है 8.16% से 7.85% तक। तो यहाँ पर खरीदा किसने है? पब्लिक। तो देखिए पब्लिक की स्टेक यहाँ पर कितनी बढ़ती जा रही है, लगातार यहाँ पर बढ़ती जा रही है। तो ये भी एक जो है अलर्ट साइन है जिस पे आपको, आपको ध्यान रखना है। एफ I S यहाँ पर निकल रहे हैं, डी I S निकल रहे हैं, पब्लिक यहाँ पर माल बढ़ा रही है। अब तीसरे अपडेट मैं आपको देना चाहूँगा वो है एनएसडीएल का दोस्तों आईपीओ आने वाला है। आपको ये ऑलरेडी पता होगा कि एनएसडीएल जो है आईपीओ लाने वाला है, 4500 करोड़ का ये आईपीओ आने वाला है। और एनएसडीएल का आईपीओ आएगा तो कहीं ना कहीं यहाँ पर हो सकता है CDSL का पैसा यहाँ पर जो है निकल के एनएसडीएल में जाए, ठीक है। हो सकता है यहाँ पर दोनों जगह यहाँ पर निवेशित रहना चाहें जो एफ I Is हैं, डी I Is हैं, कई रिटेल निवेशक 100% यहाँ पर पूरी डिपॉजिटरी को ओन करना चाहते हो, तो यहाँ पर थोड़ा पैसा निकल के एनएसडीएल पे भी जा सकता है। बाकी एनएसडीएल जब आएगा उसकी वैल्यूएशन, फंडामेंटल्स, सारी चीज़ें यहाँ पर कंपैरिजन होगा तो कहीं ना कहीं वो चीज़ें जो हमको बैलेंस आउट होती हुई देखने को मिलेगी। हालांकि अभी कुछ नहीं कह सकते। तो इसका दोस्तों पूरा डिटेल्ड एनालिसिस वीडियो मैं लेके आऊँगा जब एनएसडीएल का आईपीओ आएगा, कंपैरिजन वीडियो आएगा, पूरा एक इन डेप्थ एनालिसिस यहाँ पर आएगी, तो वो हम तब की तब देखेंगे। तो एक ये भी अपडेट आपको जानना जरूरी है कि अगर एनएसडीएल लिस्ट होगा तो कहीं ना कहीं पैसा शिफ्ट होता हुआ भी नजर आ सकता है, ज़्यादा नहीं लेकिन हाँ थोड़ा बहुत शिफ्ट होता हुआ नजर आ सकता है। अब बात करते हैं आगे की क्या रणनीति होनी चाहिए। तो देखिए नंबर्स हालांकि स्टैंड अलोन अच्छे हैं और इनका स्टैंड अलोन बिजनेस यहाँ पर ज़्यादा जो है रेवेन्यू जनरेशन जनरेटिंग जो सेगमेंट है डिपॉजिटरी वाला, तो नंबर्स अच्छे हैं, लेकिन आपको यहाँ पर देखना चाहिए कि इनकी जो ग्रोथ है, ठीक है, अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो देखिए जून में 80% की ग्रोथ थी, सितंबर में 63, दिसंबर में जो सेल्स ग्रोथ थी 73% थी ऑलमोस्ट, और अब देखिए मार्च में 32, अब हो चुकी है 20% से भी कम। तो इनकी सेल्स ग्रोथ लगातार month on month, quarter on quarter गिरती जा रही है। तो यहाँ पर मार्केट इसको किस तरीके से रिएक्ट करेगा मंडे के दिन वो तो हमको नहीं पता। मार्केट सुप्रीम है, यहाँ से स्टॉक ऊपर भी जा सकता है, यहाँ से नीचे भी जा सकता है, लेकिन as a long term investor मुझे लगता है Business model काफ़ी अच्छा है। तो Business model पे अगर आपको, आपको भरोसा है, मुझे तो है डेफिनेटली लॉन्ग टर्म में जिस प्रकार से फाइनेंशियलाइजेशन की थीम यहाँ पर बढ़ती जा रही है तो यहाँ पर मार्केट्स में पैसा आएगा, कैपिटल मार्केट्स में पैसा आएगा और CDSL और एनएसडीएल ही यहाँ पर बड़े बेनिफिशरी होने वाले हैं। तो हमको यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए तो ज़रूर निवेश करना चाहिए, लेकिन ये हमको ध्यान रखना है कि जब ये मार्केट लिंक्ड बिजनेस है, मार्केट साइकिल जैसे यहाँ पर चलेगी उस तरीके से ये बिजनेस चलेगा। तो जब मार्केट साइकिल बहुत तेज़ थी तो ये स्टॉक काफ़ी तेज़ भाग रहा था, आप सभी को पता है 10 गुना हो गया था। लेकिन अब मार्केट नीचे आ रहा है तो ये स्टॉक भी नीचे आएगा। तो आपको निवेश कब करना है इस, इस बिजनेस में? जब मार्केट बेयर, बेयर साइकिल में हो। तो बेयर साइकिल में आप निवेश करेंगे तभी बुल साइकिल का मजा आएगा। बुल साइकिल में यहाँ पर पैसा बनता है। बुल साइकिल में निवेश करेंगे तो फिर ऊपर के ऊपर अटके रह जाएंगे और कन्विक्शन नहीं होगा तो आप उसको पैनिक में बेच के निकल जाएंगे। तो अगर आप ऊपरी स्तर पर फंसे हुए हैं, आपको अच्छा लगता है बिजनेस, तो आप यहाँ पर एक्यूमुलेट कर सकते हैं। मुझे लगता है ये नीचे आ सकता है थोड़ा और हज़ार के लेवल, या फिर मेरे को लगता है 800 से 1000 के बीच ये जो है ये रेंज 800 से 1000 के आसपास की ये जो रेंज है, इसमें एक अच्छी बाइंग की जा सकती है फॉर दी लॉन्ग टर्म। बाकी लेट्स सी स्टॉक ऊपर जाता है नीचे जाता है। मुझे लगता है देखिए तेज़ी तो नहीं आएगी जब तक मार्केट वॉलेटाइल है, यहाँ पर तेज़ी नहीं आएगी। हो सकता है टाइम करेक्शन में ये स्टॉक चला जाए, प्राइस करेक्शन अगर नहीं भी हो तो टाइम करेक्शन में स्टॉक जा सकता है और टाइम करेक्शन में आप यहाँ पर बाय कर सकते हैं। तो Business model अच्छा है, जैसे हमने बात करी कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं है। बाकी इनकी जो सब्सिडरी है, जो इनका केवाईसी वाला बिजनेस है और जो रिपोजिटरी वाला बिजनेस है, वो भी मुझे लगता है ग्रो हो सकता है स्लोली एंड स्टडी आने वाले समय में। तो ये है दोस्तों पूरा एनालिसिस। आई होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। आपका क्या मानना है नंबर्स को लेकर, आपका क्या ओपिनियन है बिजनेस को लेकर, वो भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.